नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर। साथियों, 6 सितंबर को जो है सूचना सहायक भर्ती परीक्षा होने जा रही है और उसके लिए कंप्यूटर साइंस का जो कंप्लीट कोर्स है मैं आपको कवर करवा रहा हूं हमारे इस चैनल के माध्यम से, जिसमें आप सभी के लिए ओएस के टॉपिक्स अलग आ चुके हैं, नेटवर्किंग के टॉपिक आ चुके हैं, फंडामेंटल आपके लिए वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं सभी के, और dbms की जो सीरीज चल रही है उसके अंडर आज जो इस वीडियो के अंदर हम जो है थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर और candidate key तथा primary key with not null, इन सभी टॉपिक्स के ऊपर जो है हम आज के इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। ट्रिक्स के साथ याद करवाने वाला हूं साथ ही, ताकि आप जो है आसानी से इन टॉपिक्स को याद कर पाएं और डेफिनेटली आपको जो है इनमें से क्वेश्चन जो है 100% वहां पे देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। इसलिए ध्यान से इस टॉपिक को समझिएगा और इसके जो नोट्स है वो बना के आप जो है मेरे साथ उसको जो है पिक्चर को क्लिक कीजिए और इंस्टाग्राम के साथ आप जो है उसको अपलोड करके टैग कर सकते हैं। जो भी टैग करेगा मुझे, ठीक है, और यहाँ पर जो है अपलोड करके इमेज को, उसका नाम जो है नेक्स्ट वीडियो में मैं अनाउंस करूंगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, इससे पहले हमने जो है two tier versus three tier architecture का डिफरेंस वीडियो देखा था, तो वो चीज जो है इससे थोड़ी डिफरेंस है। यहां पर हम देखने वाले थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर, ये चेंज है, ठीक है ना, आप कंफ्यूज मत होइएगा। अब देखिए, इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि स्कीमा क्या होता है। स्कीमा क्या होता है तो बेसिकली स्कीमा का नॉर्मल सा एक अर्थ है, स्कीमा का अर्थ है कि आप जो डाटा को स्टोर कर रहे हो, ठीक है ना। जैसे मैंने यहां पर स्टोर किया डाटा को, जैसे ये नेम है, रोल नंबर हो गया, एज हो गया, ठीक है ना, और यहां पर जो है ए बी सी, ठीक है ना, ये डाटा स्टोर कर रहे हैं हम यहाँ पर। जैसे ये रोल नंबर हो गया आपके, ठीक है, ये 103, और यहाँ पर जैसे एज हो गया, तो यहाँ पर ये जो नेम हमने लिख के स्टोर किया है, ये जो चीज है, तो हमने इसको किस रूप में स्टोर किया है, यानी इसका स्ट्रक्चर क्या है। स्कीमा कहो चाहे स्ट्रक्चर कहो, दोनों सेम है, ठीक है ना। तो स्कीमा का मतलब है कि हम डाटा को किस स्ट्रक्चर में सेव कर रहे हैं, बेसिकली वो होता है आपका स्कीमा, ठीक है। अब मैं यहां पर आता हूं, इसको समझाता हूं आपको कि थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर क्या है। सबसे पहले तो आप समझ लीजिएगा कि ये जो आर्किटेक्चर है ये क्यों बनाया गया है। बेसिकली कुछ ना कुछ उसका थीम होता है या उसका कुछ ना कुछ रीजन होता है, उसकी वजह से उसको बनाया जाता है। तो इसको बनाने के पीछे एक ही उद्देश्य है कि यहां पर देखिए ये यूजर, देखिए यहां पर ये यूजर है, ठीक है, ये यहाँ पर यूजर है हमारा, और यूजर के बाद देखिए ये यहाँ पर यूजर का लेयर है, उसके बाद आता है फ्रंट एंड, ठीक है, डाटाबेस एंड डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, एक यूजर तथा डाटाबेस के बीच में, ठीक है ना। ये डाटाबेस है, हमने देखा था टू टायर आर्किटेक्चर में कि यूजर जो है वो डायरेक्ट कनेक्ट होता है किससे, डाटाबेस, जिससे डाटा को रिस्क रहने का जो है उसमें सबसे ज़्यादा संभावना रहती है। तो इसमें क्या है कि यूजर को डायरेक्ट डाटाबेस से कनेक्ट ना करवा पाए, ठीक है ना, डायरेक्ट जो है यूजर डाटाबेस से ना कनेक्ट हो पाए, इसके लिए हमने जो है बीच में तीन लेयर्स का निर्माण कर दिया है। तीन लेयर्स बना दिए, जिसमें सबसे पहली लेयर है, ठीक है ना, सबसे पहली जो लेयर है लेयर है वो है आपका व्यू लेवल, जिसको हम एक्सटर्नल स्कीमा भी कहते हैं या एक्सटर्नल लेयर भी कह सकते हैं आप इसको, ठीक है ना। ये फर्स्ट लेयर आपकी यहाँ पर। उसके बाद है कि दूसरा आपका है लॉजिकल लेवल और तीसरा है फिजिकल लेवल। ये जो है लेवल क्लियर करने के बाद वो जो है डाटाबेस तक पहुंच पाएगा यूजर। तो इससे फायदा क्या होगा कि इससे हमारा जो डाटा होगा, डाटाबेस डिस्क के अंदर जो डाटा है हमारा फिजिकली, उस डाटा को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, ठीक है ना। यूजर डायरेक्ट अगर कनेक्ट करेगा तो कभी कभार जो है उसमें कुछ गलती से डिलीट भी हो जाए या उसका कुछ मिसयूज भी हो जाए, तो यहां पर इसका खतरा रहता है डायरेक्ट कनेक्ट रहने का। लेकिन यहां पर बीच में हमने तीन लेवल बना दिए जिससे डाटाबेस को जो है हम सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं। तो ये मेन इसका जो है मेजर गोल था। अब देखिए यहां पर इनको एक एक करके मैं समझा रहा हूं। सबसे पहले देखिए आपके सामने आ रहा है एक्सटर्नल स्कीमा, ठीक है। एक्सटर्नल स्कीमा के अंदर देखिए आप, इसका मतलब होता है कि आप जब भी कोई वेबसाइट के अंदर लॉगिन करते हैं या किसी सॉफ्टवेयर के अंदर लॉगिन करते हैं, मान लीजिए कि आपने अपनी शॉप या किसी कंपनी के लिए एक कोई सॉफ्टवेयर बना रखे हैं, उस देखिए कंपनी के अंदर अलग अलग व्यक्ति काम कर रहे हैं, मैनेजर का मैनेजर जो है अलग है, उसके अंदर जो आपके आईटी का जो वर्क देख रहे हैं, ठीक है ना, जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कर रहे हैं वो अलग है, ठीक है ना, उसमें मैनेजमेंट के जो टीम है वो अलग है। अगर आप किसी, आपका जैसे स्टूडियो है और स्टूडियो का सॉफ्टवेयर बना रखा है तो उसका भी लेवल अलग अलग होगा, मतलब उसके अंदर जो एडिटर होता है वो अपना वर्क अलग जगह जो है वहां पर रिपोर्ट करेगा और वहां पर अकाउंटेंट होगा उसका लेवल अलग होगा। एक आ, सबसे बड़ा और सबसे अच्छा उदाहरण देखें तो आप यहाँ पर एक यूनिवर्सिटी का उदाहरण लेते हैं हम। एक यूनिवर्सिटी के अंदर आपको पता होगा टीचर होता है, ठीक है, यहां पर मैं लिख देता हूं, देखिए ये टीचर स्टूडेंट हो गया, ठीक है ना, और यहां पर एक एडमिन पैनल ले लेते हैं। इन तीन के ऊपर मैं आपको इसको समझा देता हूं। यहां पर देखिए, जब आप as a teacher log in करते हैं, ठीक है, यूनिवर्सिटी की लॉगिन पे अगर आप टीचर हैं उस यूनिवर्सिटी, मान लीजिए एबीसी यूनिवर्सिटी है कोई, उसमें आप वर्क कर रहे हैं एज अ टीचर, तो आप जब लॉगिन करेंगे तो आपके सामने जो इंफॉर्मेशन आती है ना वो स्टूडेंट के सामने नहीं आती है, क्योंकि आपका जो व्यू लेवल होता है वो अलग होता है, स्टूडेंट का जो व्यू लेवल है अलग है, मतलब व्यू स्टूडेंट को फैसिलिटी अलग मिल रही है, इस टीचर को स्टूडेंट टीचर को जो है वो फैसिलिटी जो है वो अलग मिल रही है। साथ ही एडमिन का देखें तो एडमिन का भी लेवल अलग होगा। ये इन दोनों के अंदर मॉडिफिकेशन करने के हिसाब से इसको लेवल मिलता है। तो सबसे पहली बात यहां पर आती है कि यहां पर ये एक्सटर्नल स्कीमा जो है इसका मतलब है कि आप जब भी कहीं पर लॉग इन करते हैं या किसी सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं तो आपके सामने सबसे पहले जो इंटरफेस आता है that is the व्यू लेवल या एक्सटर्नल स्कीमा, ठीक है ना, इसको व्यू लेवल कहा जाता है। इस लेवल को, पहले वाले लेवल को ये एक्सटर्नल स्कीमा ये होता है, ठीक है ना। आप जब भी किसी वेबसाइट के अंदर लॉगिन करते हैं तो आपके सामने जो सबसे पहले पेज आता है वो एक्सटर्नल स्कीमा आता है। इसके अंदर आप जो है आपका जो लेवल होता है प्रत्येक यूजर के लिए अलग हो सकता है भाई। कभी आपने सुना है कि किसी दो या दो से अधिक जो यूजर है उन सभी का डाटा एक, एक समान है या उनका लेवल एक है? कभी नहीं होता है। उनके अंदर कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा, फोटोज के अंदर ही डिफरेंस हो गया ना। तो यहां पर यह चीज आप ध्यान में रखिएगा कि एक्सटर्नल स्कीमा के अंदर प्रत्येक यूजर का व्यू लेवल अलग होगा, ठीक है ना। मैंने यहाँ पर को आप यहाँ पर आपको जो है एक अच्छा सा उदाहरण देके समझा दिया है कि यहाँ पर टीचर है, यहाँ स्टूडेंट है, यहाँ एडमिन है। अगर ये तीनों लॉगिन करते हैं अपनी किसी भी साइट के अंदर, यूनिवर्सिटी की साइट के अंदर, ठीक है, तो इन तीनों का जो इसके सामने जो यूजर के सामने वो डिटेल्स आएगी वो तीनों की अलग अलग होगी, यानी उनका व्यू लेवल यानी देखने का जो लेवल होगा वो अलग अलग होगा, ठीक है। चलिए, तो यहां पर यह आपका क्लियर हो चुका है। अब देखिए इस लेवल पर कौन काम करता है। इस लेवल पर जो आपके सामने मतलब वो फ्रंटली आपके सामने लॉगिन होती है, आपके सामने जो चीजें आती हैं, ठीक है ना, जो भी फंक्शंस वगैरह जो भी डिजाइन आती है, तो वहां पर फ्रंट एंड डेवलपर या फ्रंट एंड डिजाइनर वर्क करता है, जो बेसिकली आपके सामने जो इंफॉर्मेशन आएगी उसको डेवलप या डिजाइन करने का काम करता है। इसलिए मैंने यहां पर फ्रंट एंड को जो है इंडिकेट किया है। चलिए अब इसके बाद आता है दूसरा कॉन्सेप्चुअल स्कीमा, या इसको आप लॉजिकल लेवल के नाम से भी जान सकते हैं। अब ये क्या होता है, मान लीजिए ये यूनिवर्सिटी है जिसके अंदर ये आपके तीन जो है डिटेल्स जो है इसके अंदर स्टोर है, मान लिया। तो कॉन्सेप्चुअल स्कीमा के अंदर क्या होता है कि आपके डाटाबेस के अंदर कौन कौन सी टेबल स्टोर है। देखिए यहां पर मैं आपको लिख देता हूं इसको। कॉन्सेप्चुअल लेवल पर क्या होता है कि आपके जो डाटाबेस है, एक डाटाबेस के अंदर देखिए ये डाटाबेस है मान लीजिए, ठीक है, ए नाम का डाटाबेस है, इसके अंदर कौन कौन सी टेबल्स हैं, इन टेबल्स के बीच में रिलेशंस क्या है, ठीक है ना, और इनको जो है किस प्रकार से या इसमें किस प्रकार की वैल्यूज स्टोर की गई हैं, वैल्यूज स्टोर की गई। मतलब मेरा कहने का है कि आपके डाटाबेस के अंदर जो टेबल्स स्टोर हैं और डाटाबेस की जो जानकारी होती है, ठीक है ना, जो डाटाबेस की लॉजिकल जानकारी होती है वो सारी की सारी इस लेवल पर स्टोर रहती है, ठीक है। कॉन्सेप्चुअल स्कीमा के अंतर्गत जो है आपके डाटाबेस के अंदर जो टेबल स्टोर की गई है उस टेबल में किस प्रकार का डाटा स्टोर किया गया है, टेबल का नेम क्या है, टेबल का अंदर जो है दो या दो से अधिक टेबल्स है तो उनके बीच में रिलेशंस क्या है, रिलेशन इन द सेंस देखिए यहां पर जैसे एक स्टूडेंट्स का ले रहा हूं मैं, ठीक है ना, तो एक स्टूडेंट टेबल और एक कोर्स टेबल में रिलेशन किस प्रकार से आप दर्शा सकते हैं कि स्टूडेंट है तो उसका तो रिलेशन कोर्स के साथ होगा। क्यों? स्टूडेंट जो है वो कोर्स को परचेज करता है या कोर्स के अंदर जो है वो भाग लेता है, उसको ज्वाइन करता है, तो ये रिलेशन हो गए यहाँ पर। तो इसी प्रकार से मेरा कहने का मतलब है कि एक कॉन्सेप्चुअल स्कीमा के अंदर जो है टेबल का नाम, टेबल के अंदर जो डिटेल्स शेयर है, जो भी डिटेल्स डाली हुई है वो किस प्रकार के, जैसे नेम वाले कॉलम में कैरेक्टर प्रकार की वैल्यू है, रोल नंबर के अंदर इंटीजर प्रकार की वैल्यू, तो ये सारी कुछ जानकारी जो है वो आपको कॉन्सेप्चुअल लेवल के अंदर देखने को मिलती है। अब देखिए इस लेवल पर कौन वर्क करता है, तो इस लेवल पर बेसिकली डेटाबेस डिजाइनर जो होता है वो वर्क करता है, ठीक है ना। वो ये बताता है कि आपका जो डाटा है इस प्रकार से और इस नाम से और यहां पर सेव है, ठीक है। तो ये आपको लॉजिकली इंफॉर्मेशन देता है। एज आप इसको ब्लूप्रिंट भी बोल सकते हो भाई, ठीक है। आप अपना मकान बनाते हैं तो उससे पहले आप क्या करते हैं, उसका नक्शा बनवाते हैं, ठीक है, उसका मैप बनवाते हैं कि भाई मेरे को यहाँ पर ये रूम चाहिए, ये वो चाहिए। तो आप उस नक्शे को देखते आपको पता लग जाता है कि मेरा जो है किचन यहाँ रहेगा, ड्राइंग रूम यहाँ रहेगा। अगर मैं एज ए स्टूडियो भी उसके अंदर निर्माण कर रहा हूँ मेरा, तो आप पता लगा लेंगे स्टूडियो यहाँ पर है, यहाँ से मेन गेट है, तो वो वहाँ से आपको बाहर से ही पता चल रहा है सारा कुछ। तो वो जानकारी जो है वो उसको हम कॉन्सेप्चुअल स्कीमा कह सकते हैं, ठीक है। इसके ऊपर डेटाबेस डिजाइनर जो होता है वो वर्क करता है, ठीक है ना। वो यहाँ पर जो है जानकारी स्टोर करता है कि इस टेबल के अंदर किस प्रकार की जानकारी है, एट्रीब्यूट कौन कौन से हैं, ठीक है ना, और यहां पर उसके बीच में रिलेशंस क्या है। भाई एक डेटाबेस होता है उसमें बहुत सारी टेबल्स होती है, आप सभी को पता होता है। अब देखिए नेक्स्ट लेवल पे आते हैं, तो यहां पर आता है physical level. Physical in the sense कि आपका जो डाटा है, आपका जो डेटाबेस है वो फिजिकली कहां पड़ा है, ठीक है ना। आपका जो डाटा है वो फिजिकली कहां पड़ा है। अब इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहां पर यहां पर इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा आप। फिजिकल लेवल के अंदर क्या होता है कि आपके सामने जब भी कोई जानकारी आती है, ठीक है ना, आपके सामने जब भी कोई जानकारी आती है तो वो एक स्ट्रक्चर के अंदर आती है। स्ट्रक्चर का मतलब होता है कि वो आपके सामने अच्छे से रिप्रेजेंट हो सके अपने आप को, तो वो क्या होती है, टेबल के रूप में स्टोर होकर आपके सामने आती है। जब भी देखें आप रेलवे स्टेशन पे जाते हैं, ठीक है, तो आपके सामने वहां पर एक बड़ी सी एलसीडी लगी होती है, उसके ऊपर क्या होता है, train name, aperture time, driver time, ये सारा कुछ डिटेल्स होता है, ट्रेन नेम आता है, ठीक है ना, तो वो सारा कुछ आता है कि वो कहां से कहां जाएगी। तो वो क्या होती है, एक टेबल के फॉर्म में आपके सामने स्टोर रहती है। लेकिन एक रियल फैक्ट ये होता है कि वो डेटा जो होता है वो कंप्यूटर में फाइल्स के रूप में स्टोर होता है। डेटा जो होता है वो फाइल्स के रूप में स्टोर होता है। आपने मेरा फाइल सिस्टम वर्सेस dbms वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप जरूर देखिएगा बाद में, उसमें मैंने सारा कुछ इसे एक्सप्लेन कर रखा है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको मोटे तौर पर बता देता हूं कि आपका डाटा आपके सामने टेबल्स के रूप में दिखता है। क्यों दिखता है? ताकि आप उसकी जानकारी एक बार में प्राप्त कर लो। अगर आपको अगर मैं फाइल लेवल वाला देता तो एक एक फोल्डर को चेक करना पड़ेगा, तो आपका टाइम कंज्यूम वो जो है खराब होगा। लेकिन इससे बचने के लिए क्या होता है कि आपका जो डेटा होता है आपके सामने जब आता है तो वो क्या होता है, टेबल्स के रूप में शो होता है, जिससे आप जो है उसकी जानकारी आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। लेकिन रियली में ये जो डेटा होता है वो किसी ना किसी कंप्यूटर में जो है फाइल्स के रूप में जो है वो स्टोर होता है, फाइल्स के रूप में जो है वो स्टोर होता है।
ठीक है, तो यहां पर अब बात आती है कि ये फाइल्स कहां पर स्टोर है फिजिकली, ये फाइल्स जो है फिजिकली कहां पर स्टोर है, किस कंप्यूटर में, किस ड्राइव में स्टोर है, तो ये सारी जानकारी, फाइल का नेम, लोकेशन, ड्राइव का नेम, कंप्यूटर का वो जो भी डिटेल्स है सारा, तो वो सारा कुछ आपको फिजिकल लेवल पे देखने को मिलता है। ठीक है, यहां पर होता है। उदाहरण लेते हैं, आपका जीमेल जो होता है, आप क्या करते हैं, जीमेल को एक्सेस करते हैं, पढ़ते हैं, बस डिलीट, ठीक है ना। आपने कभी ये पता किया कि आपका जीमेल जो आ रहा है उसका मेन सर्वर बेसिकली अभी जो है फिजिकली कहां पर है? नहीं पता ना। वो इस लेवल पर होता है उसका डिटेल, उसको हम बोलते हैं फिजिकल स्कीमा। इसको फिजिकल लेवल या इंटरनल लेवल भी कहा जाता है। क्या फिजिकल लेवल या इंटरनल लेवल भी कहा जाता है? एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है कि थ्री थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर के अंदर फिजिकल लेवल को जो है इनमें से किस नाम से जाना जाता है, वहां पर इंटरनल लेवल वाला नाम था तो वो सही होता है यहां पर। ठीक है, इसके ऊपर जो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर होता है वो वर्क करता है इस लेवल पर। डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है वो इस लेवल पर वर्क करता है। अब देखिए यहां पर आ जाता है आपका डेटाबेस, ठीक है ना, इसकी जानकारी तो यहां पर मिल जाएगी आपको। तो ये डेटाबेस से ही कनेक्ट रहता है। तो ये चीज बेसिकली आपका यहां पर होता है थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर, जिससे क्या होता है कि मेन इससे फायदा ये होगा कि आपका जो यूजर होगा वो डायरेक्ट डेटाबेस से कनेक्ट नहीं हो पाएगा, जिससे ना तो डाटा को लॉस होने का डर रहेगा, ना उसके अंदर कुछ गलती करने की जो है संभावना रहेगी, ना उसका कोई भी चोरी होने का डर रहेगा। तो इसके लिए जो है ये थ्री स्कीमा आर्किटेक्चर बनाया गया है। यहाँ पर आपके सामने वो डिटेल्स आती है, मतलब आपसे संबंधित डिटेल्स आती है। ये प्रत्येक यूजर का जो लेवल है, व्यू लेवल, वो अलग अलग रहता है, ठीक है ना। उसके बाद कॉन्सेप्चुअल लेवल में देखेंगे तो एक डेटाबेस में कौन कौन सी टेबल स्टोर की गई है, उस टेबल का नेम क्या है, टेबल के अंदर किस प्रकार की वैल्यू है, कौन कौन से एट्रीब्यूट्स हैं, टेबल के बीच में रिलेशंस क्या है, ये सारी जानकारी आपको कॉन्सेप्चुअल लेवल पे मिलती है या कॉन्सेप्चुअल स्कीमा के अंदर मिलती है। स्कीमा का मीन्स होता है स्ट्रक्चर, यानी डाटा को किस रूप में आप स्टोर कर रहे हो। यहां पर देखिए आप फिजिकल स्कीमा, फिजिकल स्कीमा के अंदर होता है कि आपका डेटा फिजिकली किस कंप्यूटर में पड़ा है अभी, उसका drive name, file name, database name, folder name, सारा कुछ जो है इसके अंदर स्टोर रहता है। उसके बाद आता है आपका फाइल, यानी आपका डेटाबेस डिस्क, जहां पर आपका डाटा जो है स्टोर है। चलिए अब यहां पर ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका है। अब मैं आगे आता हूं इस वाले कॉन्सेप्ट के ऊपर, जिसमें आता है candidate key और primary key. बहुत ही शानदार एग्जाम्पल के साथ समझिएगा साथियों, ठीक है ना। सबसे पहले टेबल वन को देखिए, ठीक है। अभी आप इस टेबल को भूल जाइए, आप इस टेबल के ऊपर ध्यान दीजिए। यहां पर मैंने एक तीन कॉलम बना रखे, नेम, एज और जेंडर, जिसमें रो है आपका राम, ठीक है, उसका एज है 21 और मेल, श्याम 20 मेल। वापस देखिए ये वैल्यू यहां पर मैंने डाली है राम 21 और मेल। अब अगर मैं आपको कहूं कि इनमें से आप बताइए कि ये डिफरेंस है, ठीक है ना, ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट है या फिर एक ही है, तो यहां पर यह चीज आपके लिए पता करना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन यहां पर आपके माइंड में एक चीज आ रही होगी कि ये दोनों सेम है। यहां पर भी राम की एज 21 मेल है, यहां पर भी राम की एज 21 मेल है, लेकिन ऐसा हो भी सकता है कि किसी दो व्यक्तियों की जो एज है और वो जो जेंडर है वो सेम हो सकते हैं। तो यहां पर अगर ऐसी कंडीशन से, मतलब ऐसी जो समस्या है, प्रॉब्लम जो है, इससे बचना है तो हम क्या करते हैं, candidate key का प्रयोग करते हैं। candidate key मतलब क्या होता है कि आपकी कुछ ऐसी वैल्यूज होती है जिसके बेस पर हम ये यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये यूजर इससे अलग है या नहीं है। जैसे एक स्टूडेंट के हिसाब से देखें तो स्टूडेंट का जो रोल नंबर होता है, रोल नंबर कभी आपने देखा सेम होता है? नहीं होता है। रोल नंबर हो गया, रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया, उस स्टूडेंट का आपके मोबाइल नंबर हो गया, ठीक है, या आप उसका ले सकते हो आधार कार्ड हो गया, ठीक है। तो ये कुछ जानकारी होती है। या आप जो है अगर किसी यूनिवर्सिटी लेवल पे जा रहे हो तो वहां पर आप उसका आइडेंटिटी कार्ड, ठीक है ना, आइडेंटिटी कार्ड जो होता है उसका नंबर हो गया। तो ये सारी चीजें जो है वो यूनिक होती है, ये कभी सेम नहीं होती। रोल नंबर कभी सेम नहीं हो सकता, आधार कार्ड सेम नहीं हो सकता, इसी प्रकार से आधार कार्ड मतलब ये मोबाइल नंबर सेम नहीं हो सकता, आइडेंटिटी कार्ड का नंबर जो सेम नहीं हो सकता। ये जो है आपका पहचान पत्र जो होता है आपको, जिसको आप कहते हो, तो उनका कभी भी वैल्यू जो होता है वो कभी भी सेम नहीं होता है। तो हम उसको यहां पर यूज करके इनको यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब देखिए यहां पर आ रहा है दूसरा टेबल, इसलिए मैंने नीचे टेबल बनाया है जिसमें मैंने एक इस वीपन को यूज किया है, रोल नंबर को। अब आप बता सकते हैं कि सर राम जो ये 21 वाला और ये जो राम 21 वाला, ये दोनों के दोनों अलग है। क्यों है? बिकॉज इनके जो रोल नंबर है वो डिफरेंट है। तो यहां से आप ये चीज पता कर पाते हैं कि ये दोनों यूजर डिफरेंट डिफरेंट हैं। अब देखिए ये चीजें जो मैंने आपके सामने लिखी है, तो इन सभी का जो ग्रुप्स होता है उसको हम कहते हैं candidate key. क्या कहते हैं? candidate key. आया मजा, याद हुआ आपको ये candidate key? देखिए किसी भी टेबल में डाटा को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए कुछ कीज निर्धारित होती है। की क्या करती है? की, के ई वाई, की का मतलब होता है किसी को यूनिकली आइडेंटिफाई करना या किसी को आइडेंटिफाई करना। तो यहां पर मैं candidate key का मतलब होगा कि किसी भी वैल्यू को यूनिकली आइडेंटिफाई, यानी उसको एक अलग से उसकी पहचान निर्धारित करने के लिए हम candidate key का प्रयोग करते हैं। तो candidate key में ये सारे ग्रुप्स हो चुके हैं, ये अलग अलग फर्म या अलग अलग सब्जेक्ट के हिसाब से अलग अलग हो सकते हैं। मैंने आपको स्टूडेंट और यूनिवर्सिटी के हिसाब से इसको बताया है, बाकी आप कंपनी के हिसाब से अलग अलग हो सकता है। कंपनी के हिसाब से देखें तो वहां पर आधार कार्ड होता है, आइडेंटिटी कार्ड हो सकता है, मोबाइल नंबर भी हो सकता है, उस कंपनी का एम, उस कंपनी का जो वो व्यक्ति है उसका एम्प्लॉय नंबर हो सकता है, ठीक है ना। नहीं तो बहुत सारे आप उसकी सिटी से आप उसको अलग कर सकते हो। तो ये बहुत सारी जो चीजें हैं वो आपके अलग हो जाती हैं। तो वो अलग अलग टॉपिक के हिसाब से अलग अलग होता है। हम एज स्टूडेंट अभी काम कर रहे हैं तो हम आपको स्टूडेंट के सामने समझा रहे हैं।
तो यहां पर ये candidate समझ में आ गया। बहुत सारी यूनिक बहुत सारी यूनिक की का जो समूह होता है उसको हम candidate key कहते हैं। इस candidate key के अंदर बहुत सारी यूनिक की होती है जिनका प्रयोग करके डाटा को हम यूनिकली आइडेंटिफाई करते हैं। चलिए अब आता है primary key और नॉट नल। नॉट नल का मतलब होता है जिसको खाली नहीं छोड़ा जा सकता है। अब देखिए primary key का मतलब होता है कि प्रत्येक टेबल के अंदर एक ऐसी की होती है जो उसको जो है अलग से पहचान निर्धारित करती है उसकी, ठीक है ना। जो primary key होती है उसके बेस पर हम पता करते हैं कि इसके अंदर जो है ये वैल्यू जो है कभी भी खाली नहीं छोड़ी जा सकती है। ध्यान रखिएगा किसी भी टेबल में एक से अधिक primary key नहीं हो सकती है, फैक्ट है सारे। किसी भी टेबल में एक से अधिक primary key नहीं हो सकती है। साथ ही अगर आपने उसको primary key निर्धारित कर दिया है तो उसकी वैल्यू कभी खाली नहीं छोड़ी जा सकती है। जैसे रोल नंबर है तो मैं रोल नंबर की वैल्यू को कभी खाली नहीं छोड़ छोड़ सकता हूं, तो इस गुण को या इस फैसिलिटी को हम नॉट नल के नाम से जानते हैं। primary key मतलब रोल नंबर। primary key हमेशा आप उसी को निर्धारित करते हैं, ठीक है ना। अब मैं वापस इस टेबल पे लेके जाता हूं तो इसमें आप किसी को भी primary key सेट नहीं कर सकते हैं, बिकॉज किसी की भी वैल्यू कभी भी कोई भी खाली जोड़ छोड़ सकता है। भाई कोई मोबाइल नंबर अगर यहां पर मैंने डाल दिया तो मोबाइल नंबर यहां पर अगर किसी ने एंटर नहीं किया तो वो तो आगे से आगे जा रहा है, और ना ही हम उसके ऊपर दबाव बना, बना सकते हैं कि भाई यहाँ पर ये डालो आप डिटेल्स, ठीक है। लेकिन हम अगर उस चीज को primary key सेट कर देते हैं तो इसका मतलब है कि उसके अंदर आप वैल्यू को नल नहीं रख सकते, यानी उसके अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू तो आपको उससे रिलेटेड देनी ही पड़ेगी। तो ये होता है primary key और नॉट नल। इसके बारे में दो चीजें बेसिकली आपको ध्यान रखनी है। primary key प्रत्येक टेबल में सिर्फ एक ही होती है, एक से अधिक नहीं हो सकती। दूसरा, primary key को कभी खाली नहीं छोड़ा जा सकता। primary key के अंदर जो वैल्यूज होती है वो हमेशा आपको फिल करना अनिवार्य होता है। तो ये साथियों आज का वीडियो होता है अपना three schema architecture, candidate key, primary key with not null. तो ये आज का वीडियो आपको कैसा लगा है? अगर अच्छा लगा है जल्दी से लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए, और चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को Subscribe कर दीजिए। साइड में एक बेल आइकॉन भी आ चुका होगा, अब उसको ऑन कर दीजिए, जिससे मैं नेक्स्ट बार जैसा ही आपके लिए वीडियो लेके आऊँ तो उसकी सूचना तुरंत आपको अपने डिवाइस के ऊपर मिल जाए। इसी के साथ मैं sampat liler आप सभी से अलविदा ले रहा हूँ। जय हिंद, जय भारत।